प्रवाज़ कर देख रहा है और तभी कार का दर्वाज़ा खुला और आलिया कार से बाहर निकली। मिहिर ने जैसे ही आलिया को देखा, वो बिल्कुल हैरान हो गया, वो दोरते हुए आलिया के पास गया और बोला, हे वाइफी तुम या क्या कर रही हो। आलिया ने ये बात सुनकर उसे घूरते हुए का, मैं यहाँ तुम्हें लेने आई हूँ और तुम मुझे देखकर खुश नहीं हुए, ये कौन सी बात है भला। मिहिर ने कहा, ने ने मैं खुश तो बहुत हूँ लेकिन तुम्हें अपना काम छोड़कर यहाँ आने कि क्या जरूरती यार, मैं कोई भी कैप बुकर लेता और आ जाता। मिहिर ने जैसे ही ये बात बोली, आलिया ने ना में सिर हिलाते हुए कहा, बस भी करो जब तुम्हारी वाइफी तुम्हें लेने आ रही है, तब तुम्हें इस बात को सोचकर खुश होना चाहिए, इसलिए बाते बनाना बंद करो, आजाओ। मिहिर आलिया की तरफ देख कर मुस्कुराए, आलिया ने मिहिर के सामान की तरफ देखते वए कहा, चलो तुम्हें और ज़्यदा हैरान होने की शरूत नहीं है, अपना सामान डिगगी में डालो और चलो घर चलते हैं। मिहिर ने जैसे ही आलिया की बात सुनी उसने तुरंत अपना बैक डिगी में रखा और कहा लाओ आलिया मैं ड्राइव करता हूँ इतना बोलकर मिहिर उसके हाथ से चाबी लेने लगा तभी आलिया ने वापस अपनी चाबी चीनते हुए कहा नई मैं तुमें ड्राइव नहीं करने दूगी तुम वैसे भी पिछले पांच घंटे से फ्लाइट में हो ठक गए होगे इसलिए रेस्ट करो और कार मैं चलाती मिहिर चुप चाब कार में बैठ गया कार में बैठते ही आलिया ने तुरंत कार स्टार्ट की और सीधे कार एरपोर्ट से निकाल कर बाहर लाई और मिहिर की तरफ देखते हुए बोली बताओ मिहिर कहा चलना है हम अपने विला चलेंगे या फिर ओल्ड सिटी वाले घर मिहिर ने जैसे ही आलिया की बात सुनी उसने कहा एक काम करो ओल्ड सिटी वाले घर चलते हैं क्योंकि अभी मुझे शाम तक वेनी ग्रूप आफ़े जाना पड़ेगा और वहाँ पर मुझे एक मीटिंग करनी पड़ेगी निखिल, काव्या और बाकी सबी मैनेजर से काम को लेकर बात करनी पड़ेगी क्योंकि मैंने जितना भी लोन और अपने जितने भी फ्रेंड से उधार लिया है वो सब मैं जल्दी से जल्दी चुकाना चाहता हूँ मैंने चाहता ज्यादा दिनों तक मैं किसी का भी कर्जदार रहूं आलिया ने जैसे ही मिहिर की बात सुनी उसने थोड़ा हैरान होते हुए कहा क्या मतलब है तुम्हारा मिहिर? मिहिर ने आलिया को इतना कन्फ्यूज देखकर कहा अरे बिष्ट ग्रूप के मुझे ज्यादा से ज्यादा शेयर खरीने थे इस वज़ए से मुझे थोड़ा लोन लेना पड़ा और उनी पैसो को अब मुझे जल से जल वापस करना पड़ेगा मिहिर बोली रहा है कि तभी आलिया ने अचानक से कार में ब्रेक लगाया और कार को रोपते ये कहा क्या मिहिर? अगर तुम्हें पैसो के जरूरत है तो तो मुझे से भी तो बात कर सकते थे आकर कपूर इंदस्ट्रीज तुम्हारे काम आ जाती मिहिर ने आलिया का हाथ पकड़ा और कहा मेरे पास इतना टाइब ही नहीं था वाइफी कि मैं तुम से ये बात करके कपूर फैमिली से हेल्प मांगता सब कुछ इतनी जल्दबाजी में करना पड़ा कि मुझे कुछ समझ में ही नहीं आ रहा था मिहिर ने आलिया को पूरी बात समझाई तो आलिया ने एक गहरी सांस लिया और दोबारा कार स्टार्ट करते वे कहा ठीक है अभी तक तुमने मुझे नहीं बताया कोई बात नहीं लेकिन अब आगे से तुम मुझे सब बताओगे अब मेरी एक बात दिहान से सुनो तुमने जितना भी लोन लिया है मुझे बताओ मैं अभी क्या भी उसे कपूर इंडस्ट्रीस की तरफ से उसे डील करती हूँ मिहीर आलिया को देखने लगा आलिया ने आगे कहा मिहीर मेरा तुम्हारा जो रिलेशन है वो अब शादी के बंधन में बनने वाला है इसलिए इस तरह की कोई भी प्रॉब्लम आया करे तो प्लीज उसे मेरे साथ शेयर किया करो आकर हम दोनों अब जल्दी हस्बें वाइफ बन जाएंगे और अकर तुम अकेले ही सारी टेंशन इस तरह से लेकर सॉट आउट करते रहोगे तो दिस इस नॉट फेर ना मिहीर ने आलिया की बात सुनकर मुस्कुराते हुए कहा मैं तु बस इतना चाता हूँ कि तुम्हें कभी भी किसी चीज की टेंशन ना लेने दूँ इस वज़े से मैंने तुम्हें कुछ नहीं बताया आलिया ने मिहीर की तरफ देखते हुए का ठीक है अच्छा तो मैं भी तुमसे उतना ही प्यार करती हूँ और अगर मुझे कोई प्रॉबलम होगी ना तो मैं भी तुम्हें बिल्कुल नहीं बताऊंगी मिहीर हरवडाते हुए बोला ने ने तुम ऐसा बिल्कुल नहीं करोगी ठीक है ठीक है ठीक है मैं तुम्हें हर बात बताऊंगा और अब मैं मना भी नहीं कर रहा हूँ ठीक है मैं तुम्हारी हेल्प ले लूँगा चलो मैं तुम्हें अभी सारी चीजे बता दो, ठीक है? मिहीर को इस तरह से बोलते देखकर आलिया मुस्कुराते हुए कह दिये हाँ, ठीक है, अब तुम मेरी एक बात ध्यान से सुनो, तुम मुझसे प्रॉमिस करो, मेरी सारी बाते मानोगे और मुझसे कुछ नहीं छिपाओगे मिहीर ने तुरंत हा में सिर हिलाया और कहा, हाँ, मैं तुम्हारी सारी बाते मानोगा आलिया ने कहा, तो पर ठीक है, आज तुम सिर्फ घर पर मेरे साथ रहोगे और रेस्ट करोगे, तुम्हें जो भी मीटिंग करनी है वो कल कर लेना, ओके आलिया की बात सुनते ही, मिहीर ने ना में सिर हिलाया और कहा, नहीं वैफी, मैं ऐसा नहीं कर सकता, तुम मेरी बात तो समझने की कोशिश करो, अगर मैंने अर्जिंट मीटिंग करके सब को ये बात नहीं बताई तो, आलिया ने कार की स्पीड तेज करते वे कहा, तो कुछ नहीं होगा जैसे आज, वैसे ही कल, मुश्किल से एक रात की तो बात है, इसलिए चुपचा बैठो, अभी चल कर रेस्ट करो और इतना ज्यादा टेंशन लोगे, तो तुम्हारी तब्यत खराब हो जाएगी, और मैं ऐसा नहीं चाहती, इसलिए अब तुम मुझसे और वही मिहीर हो, जो हमेशा मेरी बात मानता है, है ना, आलिया की बात सुनकर मिहीर ने हामेसे रहलाते हुए कहा, हाँ, तुम्हारे लिए मैं वही हूँ, और हमेशा वही रहूंगा, आलिया मिहीर की बात सुनकर मुस्कुराने लगी, और जैसे ही वो दोनों घर पहुँचे, मिहीर काफी ज़्यादा ठका हुआ था और वो सोफे पर आकर टेक लगा कर बैठ गया आलिया मिहीर को देखकर मुस्कुराई और उसके बगल में आकर बैठते हुए बोली क्या बात है मिहीर मिहीर ने आलिया की तरफ देखकर बेमन से मुस्कुराते हुए कहा आलिया मिहीर का हाथ पकड़ते हुए बोली अभी मैंने कुछ देर पहले तुमसे क्या कहा था मिहीर अगर तुम्हें कोई भी प्रॉब्लम हो तो तुम प्लीज उसे मेरे साथ शेर किया करो तुम्हें अकेले ही सब कुछ हैंडल करने की जरूरत नहीं है तुम भी इंसान हो तुम्हें इतनी चोटी सी बात समझ में नहीं आती क्या आलिया के इस तरह बोलने पर मिहीर ने उसकी तरफ देखते हुए कहा तुम्हें पता है आलिया, जब मुझे विष्ट ग्रूप का प्रेसिरेंट बनाया गया तो सब लोग बहुत खोश हुए लेकिन तुम्हें पता है, साहिल भाई की कैसी हालत हुई आलिया ने साहिल का नाम सुन कर कहा देखो मुझे साहिल के बारे में कोई बात नहीं करनी तुम्हें पता है न अब मुझे उससे कितनी ज़्यादा नफरत होने लगी है कि मेरा मन ही नहीं करता कि मैं उसके बारे में कोई बात भी करूँ तुम भी प्लीज उसके बारे में मत सोचो मिहीर ने आलिया का हाथ पकड़ते वे का I know तुम्हारा गुस्सा जायज है और मैं भी उस टाइम साहिल पर बहुत ज़्यादा गुस्सा हुआ था बट एक बार मेरी बात तो सुनो तुम्हें पता है साहिल भाई का चैप्टर पूरी तरह से क्लोज हो गया है मिहीर ने जैसे ही ये बात बोली आलिया थोड़ी सी हैरान हुई और उसने वीर्ड सा फेस बनाते हुए कहा क्या मतला बे तुम्हारा मिहीर ने कहा साहिल भाई की मेंटल हेल्थ इस टाइम बहुत ज़्यादा खराब हो गई है वो बस एक ही बात को बार-बार दोहराय जा रहे है मेरे बिष्ट ग्रूप के प्रेसिडेंट बनने की वज़े से उन्होंने खुद को ऐसी सिचुवेशन में डाल लिया है जिससे सोहन चाचा और डैड से लेकर घर के सभी लोग परिशान है क्योंकि किसी ने भी साहिल भाई को इस तरह से कभी भी नहीं देखा क्योंकि वो इतने ज्यादा स्ट्रॉंग है कि वो कभी जल्दी बीमारी नहीं पड़ते लेकिन इस टाइम जैसे उन्होंने सारी उमीदे छोड़ दी है और उनका दिमाग बिल्कुल छोटे बच्चों की तरह हो गया है वो बिल्कुल किसी किसी पागल आदमी की तरह भीएव कर रहे है तुम्हें बता है सोहन चाचा ने मुझे पर ब्लेम लगाया कि यह सब कुछ मेरी वज़े से हुआ है आलिया ने जैसे ही मिहीर के मुझे ये बात सुनी उसने गहरी सांस लेते हुए कहा अब साहिल के बारे में सोचकर मुझे भी थोड़ा दुख हो रहा है लेकिन ये कौन सी बात है जो सोहन अंकल तुम्हारे उपर हर चीज का ब्लेम लगा देते है मुझे तो साहिल से ज़्यादा गुस्ता तुम्हारे सोहन चाचा पर आता है सॉरी तुसे मिहीर बट तुम्हारे सोहन चाचा बहुत ज़्यादा सेलफिश है मिहीर ने हसते हुए कहा सोहन चाचा तो सिर्फ सेलफिश है लेकिन रोहन चाचा उनके दिमाग में तो कुछ अलगी चल रहा है मुझे श्याम अंकल ने बताया कि मुझे सब से बहुत ज्यादा केरफुल रहना पड़ेगा क्योंकि अब सभी मेरी जान के पीछे पड़ेंगे आलिया ने जैसे ही ये बात सुनी उसने मिहिर का हाथ पकड़ लिया और कहा क्या लेकिन क्यों मिहिर ने आलिया को रिलाक्स करवाने के लिए उसके गालों को सहलाते हुए कहा अरे अरे तुम इतना परिशान मत हो मैं अपना ध्यान खुद रख सकता हूँ बस ये बात मैंने तुम्हें इसलिए बता दी क्योंकि मैं तुमसे कुछ भी छिपाना नहीं चाहता था लेकिन डैड ने मुझे बहुत अच्छी तरह से समझा दिया है कि अब अगर इतनी सारी जिम्यदारियां उठाऊंगा तो ये सारी चीज़ें तो मुझे जहलनी पड़ेंगी और मुझे इन सब चीज़ों का ज्यादा डर भी नहीं है बस मैं तुम्हारे लिए थोड़ा सा डरता हूँ तुम बस अपना ध्यान ठीक से रखना आलिया ने मिहीर की बात सुनकर हां में सिरह लाया और तभी मिहीर ने आलिया का हाथ पकड़ा और कहा आलिया तुम्हें पता है डैड ने मुझसे आते टाइम क्या बोला आलिया मिहीर की तरफ बड़े ही गोर से देखते हुए बोली मुझे कैसे पता होगा क्या बोल रहे थे अंकल मुझे बताओ मिहिर ने मुस्कुराते हुए आलिया के बिल्कुल करीब जाकर उसके माथे को अपने माथे से लगाया और मुस्कुराते हुए कहा डैड ने मुझसे बोला है कि वो हमारी शादी की बात को आगे बढ़ाना चाहते और तुम्हारे डैड से इस बारे में बात करने वाले आलिया ने जैसे ही ये बात सुनी उसने शौक डोहते हुए कहा क्या सच में मिहिर ने मुस्कुराते हुए हां मेसिर हिलाया और कहा हाँ अब बहुत जल्द हमारी शादी होगी और हम हनीमून पर चलेंगे आलिया मिहिर की बात सुनकर शर्मा आ गई वैसे इस टाइम पर मिहिर ये बात बोलना नहीं चाहता है लेकिन उसने इस सारी बाते आलिया को बता दी है क्योंकि वो उसका मूट थोड़ा चेंज करना चाहता है और वो इस बारे में ज्यादा ना सोचे इसलिए मिहिर ने आलिया को ये बात बताई आलिया मुस्कुराते हुए बोली लेकिन हमें अभी शादी के लिए थोड़ा टाइम चाहिए होगा है न क्योंकि ये सब अभी जितना भी मैटर चल रहा है मुझे ये सब सौट आउट करना है तुम्हारे लोन के साथ साथ हमारे वेन्यो ग्रूप में भी कई सारी चीज़े है मिहिर ने आलिया का हाथ पकड़ा और उसके हाथ उपर किस करते हुए कहा हम सब मिल कर इन सारी सिचुएशन को हैंडल कर लेंगे तुम इन सब बातों को लेकर पैनिक पत हुआ करो समझी तुम तो बस मेरे साथ मिल कर हमारी शादी की बात की प्लैनिंग करो हमें कहा हनीमून के लिए जाना है और कितने दिनों के लिए जाना है हम शादी के बाद क्या क्या करेंगे तुमने क्या क्या सोचा है बताओ आलिया मिहीर की बाद सुनकर मुस्कूराने लगी मिहीर ने आलिया को निहारते हुए कहा तुम अपनी बकेट लिस्ट तैयार करो ठीक है आलिया मिहिर की बात सुनकर मुस्कूराई और हां में से रहिलाते हुए कुछ सोचने लगी आलिया को इस तरह सोचते देखकर मिहिर ने उसे छेड़ते हुए उसके कान के करीब जाकर कहा वैसे तुम्हें अभी बच्चों के नाम सोचने की जरूरत नहीं है इसलिए इतनी गहरी सोच में मत जाओ उसमें भी थोड़ा सा टाहिम है आलिया ने जैसे ही मिहिर की बात सुनी उसके कंदे पर हात मारते हुए आलिया उटकर खड़ी हुए और बोली शट आप मिहिर जाओ जाकर फ्रेश हो जाओ इतना बोलकर आलिया अपने रूम में चली गई और मिहिर उसे जाते देखकर मुस्कुराने लगा क्या मिहिर के वापस मंबई आने से उसकी दिल्ली की सारी प्रॉब्लम्स वही छूट गई है और अब उसे यहां आकर कोई परिशानी नहीं होगी रोहन की दिमाग में मिहिर को लेकर जो प्लैनिंग चल रही है उसका क्या वो मिहिर को मारने का प्लैन छोड़ देगा क्या होगा आगे जानने के लिए सुनते रहिए रईस जादा सिर्फ और सिर्फ पॉकेट एफ इंपर